नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीचर्स फैमिली, टीटी फैमिली, शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके सीडीपी की बात करेंगे, बाल विकास, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी की बात करेंगे, प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे। समस्त सिलेबस सीडीपी बाल विकास का आपके थर्टी प्रश्न रहने वाले हैं, क्योंकि प्रैक्टिस सेट ये जो मॉडल पेपर होने वाला है आपके समस्त आपके CDP child development and pedagogy का पूरा निचोड़ होने वाला है। तो सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। ये सारे तीस के तीस प्रश्न संभावित प्रश्न हो सकते हैं। तीस में से आपके दस भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, आठ भी हो सकते हैं, पच्चीस भी हो सकते हैं। आने वाले जो प्रैक्टिस पेपर मॉडल पेपर है, thirty plus model paper practice paper करने वाले हैं, जो तीस अंक आपके निर्धारित कर देंगे। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को कंटिन्यू करते, बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। तो चलिए इस इस प्रैक्टिस पेपर में आपका फीडबैक जानते हैं कि थर्टी में से आप लोगों का स्कोर कितना है। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, पियाजे जी मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? यौन विकास, भाषा विकास, संज्ञानात्मक विकास या सामाजिक विकास? सभी कमेंट कीजिएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं पियाजे जी मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? संज्ञानात्मक विकास के अध्ययन के रूप में जाने जाते हैं। थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? क्षैतिज अंतरण, ऊर्ध्व अंतरण, द्विपार्श्विक अंतरण या उपरोक्त में से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारे प्यारे बहनें, गृहिणी जिनका सपना है सीटेट एग्जाम, टीटी एग्जाम को फतेह करना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है उसे क्या कहा जाता है? द्विपार्श्विक अंतरण कहा जाता है। थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। किसी भी प्रश्न पर अगर अगर आप लोगों का डाउट है, बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आपका कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। तीसरा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है, दिए गए प्राप्तांकों के समूह में जो प्राप्तांक बहुधा सबसे अधिक बार आता है उसे क्या कहता है? ऐसा प्राप्तांक जो सबसे बहुधा या बहुत बार आता है उसे ही क्या कहा जाता है? सभी लोग बताइए कमेंट करके। जी हाँ, उसे ही दोस्तों बहुलक कहा जाता है। बहुलक किसे कहा जाता है? जब प्राप्तांक का समूह प्राप्तांक जो बहुत बहुत बार आता है उसी को ही बहुलक कहा जाता है। यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत के प्रतिपादक प्रतिपादन किसने किया था? स्किनर ने, ईपी पावलोव ने, थॉर्नडाइक ने, कोहलर ने। सभी कमेंट कीजिएगा। कोहलर ने चिंपाजी नामक बंदर पर प्रयोग किया, थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया, पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया, स्किनर ने चूहे पर और कबूतर पर प्रयोग किया। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आपका जवाब होना चाहिए स्किनर की बात करेंगे, पहले ऑप्शन की बात करते हैं।
अगला जो प्रश्न दिया गया है कि अल्बर्ट बंडूरा निम्न से किस सिद्धांत से संबंधित हैं? व्यवहारात्मक सिद्धांत, सामाजिक अधिगम सिद्धांत, विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत या विकास का मनोसामाजिक सिद्धांत। तो अल्बर्ट बंडूरा की जब भी बात की जाती है, ये जिस सिद्धांत से संबंधित होते हैं वह सिद्धांत है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न पूछा जा रहा है कि मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था, स्टर्न ने दिया था, बिने साइमन ने दिया था, टर्मन ने दिया था या सीरियल बर्ट ने दिया था। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ साथियों, मानसिक आयु का प्रत्यय देने वाले और कोई नहीं आपके बिने और साइमन है। सेकंड ऑप्शन को यहाँ पे सही कर लेना है। किसी भी प्रश्न पर डाउट है बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। jaiswal_sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। आप सभी के माता पिता को नमस्कार और प्रणाम करते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है दोस्तों। सातवां प्रश्न कह रहा है प्रैक्टिस पेपर का कि इनमें से या निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं। तो सभी लोग जानते हैं सीखने का नियम किसने दिया। अगर प्रश्न आता है तो सीखने का नियम जो जिसने दिया है वह सभी लोग जानते हैं, वह हमारे कहलाते हैं थार्नडाइक की बात करते हैं। थार्नडाइक ने सीखने का नियम दिया। थार्नडाइक ने सीखने का नियम कितने दिया था? एक दिया था मुख्य नियम, दूसरा दिया था गौण नियम। मुख्य नियम तीन होते हैं, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, तत्परता का नियम। गौण नियम आपके पांच होते हैं। अब देखिए इन नियमों को पढ़ लेना। अब ये नहीं पूछा जाएगा कि मुख्य नियम कितने होते हैं, तीन, गौण नियम होते पांच। अब इनसे जो नियम होते हुए पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सही है, कौन सा गलत है, कौन है कौन नहीं है। ठीक है, तो ये सारा चीज़ें आपको डिटेल के साथ पढ़ना पड़ेगा। और ऑलरेडी ऑलरेडी आपको थार्नडाइक, वाइगोत्स्की, स्किनर, जीन पियाजे जी, आपके कोहलबर्ग, सारे संबंधित आपके टॉप क्वेश्चन के साथ विथ डिस्क्रिप्शन के साथ डिटेल के साथ ऑलरेडी क्लासेज कंप्लीट हो चुकी है। एक बार विजिट अवश्य कीजिएगा। तो इनमें से जो सीखने का नियम है हमारा अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, तत्परता या तत्परता का नियम, लेकिन तनाव का नियम जो है सीखने का नियम नहीं है, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है आप लोगों की स्क्रीन पर। प्रश्न है, खाली स्थान संबद्ध प्रक्रिया सिद्धांत ने पावलोव ने प्रयोग किया था। तो सभी लोग जानते हैं, हम ऑलरेडी पिछले बता चुके हैं, कुत्ते ने संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत में पावलोव पर प्रयोग किया था, बिल्ली पर थार्नडाइक ने किया, बंदर पर कोहलबर्ग ने किया, चूहे पर स्किनर ने किया। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? कोहलर ने किया, थार्नडाइक ने किया, ईपी पावलोव ने किया या वुडवर्थ ने किया? सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, सारी क्लासेस, सारे प्रैक्टिस पेपर स्टार्ट हो चुके हैं और मॉडल पेपर जल्दी आने वाला है। पूरे 150 क्वेश्चंस का मॉडल पेपर आने वाला है। तो सभी क्लासेज इंपॉर्टेंट हो जाती हैं एग्जाम को फतेह करने के लिए, एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो सूझ द्वारा सीखने का सिद्धांत प्रतिपादन करने वाले और कोई नहीं, आपके कोहलर की बात करते हैं, पहले ऑप्शन की बात करते हैं।
अगला जो प्रश्न दिया गया है कि कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? संवेदना, प्रेरणा, सीखना या प्रत्यक्षीकरण कहलाती है। तो किसी भी कार्य को आरंभ करना, उसी कार्य को जारी जारी रखना और उसी कार्य को नियमित करने पर। जब आप तैयारी को आरंभ करते हैं, शुरुआत करते हैं, उस तैयारी को जारी रखते हैं, उस तैयारी को नियमित करते हैं तो सफलता निश्चित होती है और इसी को क्या कहा जाता है? इसी को ही प्रेरणा कहा जाता है, मोटिवेशन कहा जाता है। आपके अंदर एक इच्छा, दृढ़ संकल्प होना चाहिए एग्जाम को फतेह करने के लिए। अगला प्रश्न है, विस्मृति कम करने का उपाय क्या है? यानी भूल, भूल को अगर कम करना हो, हम प्रश्न पढ़ते हैं लेकिन एग्जाम में हमें भूल जाता है, अगर इसी को कम करना है तो उसके लिए एक उपाय होता है और उस उपाय का नाम है पाठ की पुनरावृत्ति। यानी जो सारे प्रैक्टिस पेपर क्लास करते हैं उनकी पुनरावृत्ति अवश्य कीजिए जब भी समय मिले। बाकी टेलीग्राम पे एक हज़ार से अधिक आपको पीडीएफ फाइल्स ऑलरेडी मिल जाएंगी जो आपके टीटी एग्जाम शिक्षक भर्ती से रिलेटेड हैं। तो सभी जाइए टेलीग्राम में सर्च कीजिए Jaiswal Coaching Center, ग्रुप मिलेगा या चैनल मिलेगा, ज्वाइन हो जाना है, मीडिया ऑप्शन को चूज करना है, वहाँ पे सारे पीडीएफ फाइल आपको नोट्स डाउनलोड कर लेना है। अगला, क्रोध व भय प्रकार किसके होते हैं? संवेग के होते हैं, अभिप्रेरणा के होते हैं, परिकल्पना के होते हैं या मूल प्रवृत्ति के होते हैं। तो क्रोध और भय जो प्रकार होते हैं सभी लोग जानते हैं। संवेग की बात करेंगे, चौदह मूल संवेग है, किसके द्वारा दिए गए? मैकडूगल के द्वारा दिए गए हैं, ये भी आप सभी लोग जानते हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ें डिटेल के साथ चर्चा करते हैं, डिटेल के साथ करते जाते हैं ताकि आपकी तैयारी प्रिपरेशन एक से एक परसेंट पक्का हो सके। अगला प्रश्न है, दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल क्या कहलाती है? जब कोई दूसरे व्यक्ति उसके बाह्य व्यवहार मतलब उसके अंदरूनी नकल नहीं करते, उसके बाह्य व्यवहार से नकल करते हैं, तो उसी को ही अनुकरण कहा जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अक्सर आप बच्चे को देखते होंगे, आप देखते हैं खेल पूर्वक या मनोरंजन पूर्वक जब बच्चों को कुछ ऐसी क्रियाएं करते हैं, अगर हाथ इधर करेंगे, पैर इधर करेंगे तो बच्चे भी करते हैं, तो बच्चे क्या करते हैं? अनुकरण करते हैं। ठीक है, यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो कोई भी जब पूर्व ज्ञान हो और जो नई चीज़ें हम सीख रहे हैं, ठीक है, जो उसका अनुभव होता है, नए प्रकार में सीखने में अगर सहायता करता है, उसी को ही हम सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण कहते हैं। अगर मान लीजिए पूरा जो ज्ञान है हमने डीएड बीएड में जो पढ़ा है, हमारे टीटी में काम नहीं आ रहा है, तो वह कहलाता है नकारात्मक प्रशिक्षण। अगर कोई परिवर्तन ही नहीं हो रहा है तो वह कहलाता है कौन सा? शून्य प्रशिक्षण स्थानांतरण कहला जाएगा। ठीक है, अगर कोई नहीं हो रहा है परिवर्तन नकारात्मक कहला जाएगा, अगर सहायता कर रहा है तो सकारात्मक कहला जाएगा। ठीक है, ये चीजें आपको ध्यान कर लेना है।
अगला प्रश्न है, सीखी हुई बात को स्मरण रखना या पुनः स्मरण करने की असफलता। जी हाँ, हम आपको सिखाते हैं, हम आपको प्रैक्टिस पेपर में प्रश्न कराते हैं, लेकिन आप जब पुनः इसका स्मरण करते हैं आंसर आप भूल जाते हैं। इसी की असफलता को ही विस्मृति कहा जाता है। थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि टर्मन के अकॉर्डिंग नाइन टू हंड्रेड, नब्बे से सौ बुद्धिलब्ध का बालक जो है माना जाएगा। तो टर्मन के अनुसार नब्बे से सौ जो बुद्धि वाला बालक है वह सामान्य बुद्धिलब्ध माना जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल का सिद्धांत इनमें से किसकी व्याख्या करता है? अधिगम में अभिप्रेरण की भूमिका की, बुद्धि की, प्रकृति की, मूल्यों के विकास की या किशोरों के मनोविज्ञान की व्याख्या करता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो हाल का प्रोफेसर हाल का सिद्धांत है जो व्याख्या करता है वह किशोरों के मनोविज्ञान की व्याख्या करता है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया है, अगला प्रश्न दिया गया है कि मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास को निम्न में से किसने महत्व दिया? प्रोफेसर हॉल ने, कैमेनियस ने, हलिंगवर्थ ने या फ्रायड महोदय की बात करते हैं। तो मानव व्यक्तित्व के मनोलैंगिक विकास पे निम्न में से जिसने महत्व दिया था वह कोई नहीं और आपके फ्रायड मनो की, फ्रायड मनोवैज्ञानिक की बात करते हैं, फ्रायड वैज्ञानिक की बात करते हैं। देखिए जब भी मनोलैंगिक विकास की जिक्र होता है एक ही नाम जबान पर आता है, वह आपके फ्रायड। जी हाँ साथियों, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसने स्थापित किया था? Sigmund Freud, W Wundt, E P Pavlov या वाटसन की बात करते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं, समझते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला जिसने स्थापित किया और कोई नहीं आपके डब्ल्यू वुंट महोदय जी हैं। इनको नोट कर लेना है क्योंकि एग्जाम में यह एक सौ एक परसेंट आने वाला प्रश्न है, इसलिए प्रश्न को, इस प्रश्न को हम वीवीआईपी कैटेगरी पर रखते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न की कैटेगरी पर रखते हैं, सिलेक्शन की दृष्टि से संभावित प्रश्न की कैटेगरी पर रखते हैं। अगला प्रश्न है कि गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला किसने रखी थी? Max Wertheimer, Franz Brentano, Edgar Rubin या कर्ट लेविन की बात करते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ साथियों, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान की आधारशिला अगर पूछा जाता है किसने रखी तो मैक्स वर्दीमर ने रखी थी, ये नोट कर लेना। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि संघनन सिद्धांत इनमें से किससे संबंधित है? अभिप्रेरण से, अधिगम से, स्मृति से या सृजनात्मकता से संबंधित है। तो संघनन सिद्धांत का जब भी जिक्र होता है या किससे संबंधित हो जाता है तो यह स्मृति से संबंधित हो जाता है। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? यहाँ पे आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला जो प्रश्न है, छह सिद्धांत इनमें से किस वर्ग का सिद्धांत है? संरचनावादियों का, व्यवहारवादियों का, मनोविश्लेषकों का या गेस्टाल्टवादियों का हो जाता है। तो क्षेत्र सिद्धांत जब भी जिक्र होगा, जी हाँ, छह सिद्धांत ये नाम रखेगा, जब भी छह सिद्धांत से पूछा जाएगा तो आपके गेस्टाल्टवादियों का नाम आएगा। यानी छेद सिद्धांत किस वर्ग का सिद्धांत है? गेस्टाल्टवादियों के वर्ग का सिद्धांत है। और ये आपको कमेंट करके बताना कि गेस्टाल्टवादी वर्ग जो है कौन कौन से वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक आते हैं। गेस्टाल्टवादी सभी लोग बताइए। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो है, खाली स्थान बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? भाटिया बैटरी परीक्षण, आप सभी लोग परिचित होंगे, जी है। जब ये नाम आता है भाटिया बैटरी परीक्षण तो आप सभी लोग परिचित होंगे। हम किसकी बात करते हैं? बुद्धि की बात करते हैं। जी हाँ, किसकी बात कर रहे हैं? बुद्धि मापन की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है कि अभिक्रमयोजित अधिगम का प्रत्यय किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने, प्रोफेसर हल ने, स्किनर ने या वाटसन की बात करते हैं। जब भी अभिक्रमयोजित अधिगम के प्रत्यय का जिक्र होता है किसने दिया? आप सभी लोग जानते हैं स्किनर ने दिया था। इसलिए यहाँ पे जो आपका थर्ड ऑप्शन दिया गया है वह सही हो जाएगा, नो डाउट। आई होप सभी प्यार में प्रत्येक प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ पा रहे हैं, फीडबैक कर रहे हैं। सभी कमेंट कीजिएगा, इसी तरह करते रहिए, तैयारी जारी रखिए क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। <clears throat> अगला प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है कि व्यवहारिक क्षमता में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? उसे ही अधिगम कहा जाता है। अधिगम किसे कहा जाता है? जो व्यवहारिक क्षमता क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसी को ही अधिगम कहा जाता है। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा होता है? क्या वह समूह कारक सिद्धांत है, प्रतिदर्श सिद्धांत है, गिलफोर्ड का सिद्धांत है या फ्लूइड तथा क्रिस्टलाइट का सिद्धांत हो जाता है? तो हम सभी लोग जानते हैं संज्ञान जिस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा कहलाता है वह गिलफोर्ड के सिद्धांत का हिस्सा कहलाता है। जब भी संज्ञान शब्द आइएगा, जब भी संज्ञान शब्द आपके एग्जाम में आएगा, आपको एक ही चीज नोट करना है, वह आपका संज्ञान का संबंध गिलफोर्ड से है, ये आपको नोट कर लेना है। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि आठ वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु दस वर्ष है तो उसकी बुद्धिलब्ध कितनी होगी? हम सभी लोग जानते हैं आईक्यू मानसिक बुद्धिलब्धता बराबर एम ए आप सी ए होता है। आपका जो मानसिक आयु जो वास्तविक आयु होती है मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड कर देते हैं, यानी आईक्यू की जो हमारी वैल्यू आ जाती है आठ वर्ष की सुधीर की मानसिक आयु, तो आठ वर्ष एम ए हो गया, ठीक है, आठ वर्ष सुधीर, यहाँ पे मानसिक आयु कितनी दी गई? मानसिक आयु दस वर्ष दी गई, ठीक है। तो ये चीज़ें दो कर लेना है। अक्सर क्या होता है जब जो चीज़ें बनती हैं जल्दबाजी कर देते हैं, तो दस बटे आठ इन मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड, ठीक है, तो एक हज़ार में आठ का भाग करेंगे कितना आ जाएगा ये नोट कर लेना है। तो एक हज़ार में आठ का भाग करके सभी लोग ट्राई कीजिए कितना आ रहा है, ठीक है, आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह और आठ पाँच चालीस, वन ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इस प्रकार का एक प्रश्न अवश्य आएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या प्रश्न पूछा गया है। संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित होता है? क्या वह हाइपोटोल्सिक सिद्धांत है, जेम्स लैंग का सिद्धांत, सक्रियता का सिद्धांत या अभिप्रेरण का सिद्धांत है? देखिए जब भी संवेग का जिक्र होता है, संवेग में सिद्धांत का विचार मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित होता है। तो जब संवेगात्मक दो बार आता है, जब संवेगात्मक अनुभव के साथ संवेगात्मक व्यवहार में आता है तो वह जेम्स लैंग का सिद्धांत कहलाता है। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, किसी इच्छा या आवश्यकता में रुकावट पड़ने पर उससे उत्पन्न होने वाले संवेगिक तनाव को क्या कहा जाता है? कुंठा, द्वंद्व, चिंता या तनाव। तो आप सभी लोग जानते हैं जब भी कोई भी इच्छा या आवश्यकता होती है उसमें आपका रुकावट आता है, उसमें जो रुकावट होने पर उत्पन्न संवेगिक जो आपके मन में तनाव होता है उसी को ही कुंठा कहा जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और इस प्रैक्टिस पेपर का तीसवां प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। कोहलबर्ग का सिद्धांत निम्न से किस विकास से संबंधित है? सामाजिक विकास, भाषा विकास, नैतिक विकास या शारीरिक विकास से संबंधित हो जाता है। तो सभी यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा, सभी फीडबैक करके बताइएगा कि कोहलबर्ग का सिद्धांत निम्न से किस विकास से संबंधित है। ये प्रश्न आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में है। साथ ही साथ आपको ये भी बताना है ये टॉप थर्टी, ये बाल विकास CDP practice paper first में थर्टी में से आपने कितना स्कोर प्राप्त किया, आपकी तैयारी कितनी है, आपका प्रिपरेशन कितना है। अभी भी मौका है, प्रत्येक प्रैक्टिस पेपर को अटेंड कर, प्रत्येक प्रैक्टिस सेट को अटेंड कर, फीडबैक करके अपने तैयारी को बेहतर कीजिए और अपने अव्वल भविष्य की कामना के साथ एग्जाम को फतेह कीजिए। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं आपके अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।